Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं स्वाति, आपकी इंग्लिश एजुकेटर, और हम स्टार्ट करने वाले हैं आज class 8 की engaging English बुक का second chapter, the river came home. Now this is a beautiful story written by Aditi Rao. हमारे देश में, हमारी सिटी में जब हमें कोई भी चीज़ का एडवांसमेंट करना होता है, जैसे हमें कोई भी चीज़ को टेक्नोलॉजिकली अगर आप बात करो या इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करो, जब भी हमें इम्प्रूवमेंट करना होता है तो काफ़ी सारे ऐसे स्टेप्स लेने पड़ते हैं जिसकी वजह से कुछ नुकसान भी होता है और कुछ अच्छी चीज़ें भी होती हैं। But then we have to look forward and we have to take the right step. जैसे कि जो डैम बिल्डिंग प्रोजेक्ट्स होते हैं, तो जब आप डैम बनाते हो या आप रोड्स को वाइडन करते हो तो क्या करना पड़ता है आपको? अगर आपको रोड्स को वाइड करना है तो आपको वहाँ के पेड़ कटवाने पड़ते हैं, इनफैक्ट घर जो होते हैं वो भी तोड़वाने पड़ते हैं। ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं और इस प्रोसेस में वो लोग जिनका घर होता है वहाँ पे, वो बेघर हो जाते हैं, उनको अपना घर शिफ्ट करना पड़ता है। भले सरकार उनको उस चीज़ का पैसा दे दे, लेकिन उनका खुद का घर, उनका अपना घर जहाँ वो बड़े हुए हैं, शायद उनको वो सब छोड़ना पड़ता है। इस चीज़ का इफ़ेक्ट उन पे शायद शायद क्या पक्का ही अच्छे तरीके से तो पड़ता नहीं होगा। सो, हम आज एक ऐसी स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं जिसमें हम एक बच्चे की बात करने वाले हैं जिसका नाम है गोपाला। क्या होता है उसके साथ ऐसी ही सिमिलर सिचुएशन में हम वो देखेंगे। Now before we start our story we will read something about the poet, sorry the author. Aditi Rao has written several stories for young people. She also writes for television and films. Her first book was Shakuntala and Other Stories. So Aditi Rao जो हैं उन्होंने काफ़ी सारी यंगस्टर्स के लिए काफ़ी सारी स्टोरीज लिखी है। वो मूवीज़ के लिए और टेलीविज़न के लिए भी जो स्टोरीज होती हैं वो लिखती हैं। उनकी जो फर्स्ट बुक थी वो थी Shakuntala and then there were other stories as well. Dam building projects have displaced people in entire villages in our country in the past. जितने भी डैम बिल्डिंग प्रोजेक्ट्स होते हैं, अगर आपको कहीं डैम बनाना है तो वहाँ पे गांव के गांव खाली करवाने पड़ते हैं, वहाँ पे पूरे पेड़ कटवाने पड़ते हैं और काफ़ी सारे जो विलेजेस होते हैं उनको, उसमें जो लोग रहते हैं उनको डिस्प्लेस करना पड़ता है, मतलब उनको मूव करना पड़ता है। How do young people cope with the loss of home and sudden poverty? ऐसे में जो यंग पीपल होते हैं उनको जो सडन पावर, एक बड़ा सा उनका खुद का घर है, उनके पास खुद की ज़मीन है और अचानक से वो सारा कुछ जो है वो गवर्नमेंट ने ले लिया है, अब वो गरीब हो गए हैं। सडन लॉस, सडन डिस्प्लेस जो वो होते हैं, सडन पावर्टी से वो किस तरीके से डील करते हैं। This story is about Gopala, who is in a similar situation. It is taken from the book Growing Up in Pandupur. तो ये जो स्टोरी है ये गोपाला के बारे में है, जो ऐसी ही एक सिचुएशन है जिसका घर डिस्प्लेस कर दिया गया है। ये स्टोरी ली गई है कौन सी बुक से? The name of the book is Growing Up in Pandupur, a collection of stories set in a functions like Set in a fictitious little Indian town. This is not function, this is fictitious. मतलब जो है ऐसे ही आपने जो है इमेजिनरी लिटिल टाउन में आ, जो है लोग के बात लोगों के बारे में बात हो रही है, कैसे उनकी लाइफ चेंज हो गई है, कैसे अचानक से वो पावर्टी के साथ किस तरीके से डील कर रहे हैं, यही हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। Now we are going to start with reading our chapter. Okay, Gopala was a quiet fellow. He kept away from the other children in school, preferring to stick with his small group of friends who came from the other side of Pandupur. अब जो गोपाला है वो एक चुपचाप रहने वाला बच्चा था। क्वाइट फेलो मतलब बहुत ज़्यादा शैतानी, मस्ती, नॉटीनेस वाज नॉट देयर. और वो बाकी के जो स्कूल में जो बाकी के बच्चों बच्चे होते थे उनसे काफ़ी डिस्टेंस मेंटेन रखता था। Preferring to stick with a small group of friends who came from the other side of Pandupur. और वो प्रेफर करता था कि जो उसके एक सेट ऑफ फ्रेंड्स थे, उसका एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स था जो पांडुपुर के दूसरे साइड से आते थे, वो उन्हीं के साथ रहना पसंद करता था। They traveled together to school in a rusty minivan that hurtled down the street honking loudly, scattering chickens, pedestrians and cyclists. अब वो लोग किस तरीके से स्कूल जाते थे, तो ये जो पूरा ग्रुप था, ये सारे जो बच्चे थे, ये एक साथ स्कूल जाते थे। एक rusty mini van, rusty mini van मतलब एक मिनी वैन थी जिसमें जंग लगी हुई थी, मतलब काफ़ी पुरानी मिनी वैन थी वो। दैट हर्टल्ड, हर्टल्ड का मतलब क्या होता है, बहुत फास्ट मूव करना। Down the street honking loudly, जिसको जो भी चलाता था वो बहुत ज़ोर से चलाता था और हॉर्न मारते हुए चलाता था। और उसमें क्या होता था, जैसे रास्ते में कुछ चिकन्स होती थी वो वो पूरी जो है आ, उनको अलग अलग कर देता था। जो पेडेस्ट्रियंस मतलब जो राह चलने वाले होते हैं, पेडेस्ट्रियंस मतलब जो पैदल चलने वाले लोग होते हैं, वो जो होते थे तितर बितर हो जाते थे। और cyclist, basically when this mini van was passing सबको साइड होना पड़ता था। Gopala and his friends attended Saraswati Vidyashala but they did not really belong. अब यहाँ पे उनके स्कूल का नाम बताया गया है। गोपाला और उसके जो फ्रेंड्स थे वो लोग सरस्वती विद्याशाला में पढ़ाई करते थे, but they never had the feeling कि वो वाकई उनका स्कूल है या वो वाकई स्कूल से बिलोंग करते थे। They never played with the other children, laughed or joked or handed out toffees on their birthdays. So so, उन्होंने कभी भी वो बाकी के बच्चे जो वहाँ थे उनके साथ ना उन्होंने खेला, ना मजाक किया, ना मस्करी करी, ना वो अपने बर्थडे पे चॉकलेट्स डिस्ट्रीब्यूट करते थे। They only spoke when spoken to and then very little. वो सिर्फ दूसरों से तभी बात करते थे जब कोई उनसे बात करने के लिए आता था, तब भी बहुत कम शब्दों में अपनी बातें करते थे। This was the way it was until the day Gopala got into trouble and everything was going just like this. मतलब इसी तरीके से लाइफ चल रही थी until there was one day when Gopala got into trouble, जब गोपाला के साथ एक प्रॉब्लम हो गई।
His friends Ananta's mother, his friend Ananta's mother had managed to save money for a Beyblade for her son. It was a matter of general pride and interest to the whole group. अब उसकी जो उसका एक फ्रेंड था अनंता, अनंता की मदर ने अनंता के लिए एक ब्लेड बेब्लेड लेने के लिए काफ़ी पैसे जोड़ के रखे थे, कुछ पैसे जोड़ के रखे थे। बेब्लेड क्या होता है, जो स्पिन करते हैं ना ब्लेड्स, मतलब जो हाथ में होता है उसको, मतलब जो स्पिनिंग टॉय होता है, तो उस तरीके का एक टॉय था। और उस टॉय को खरीदने के लिए अनंता की मदर ने उसके लिए कुछ पैसे सेव किए थे। और ये उनके पूरे ग्रुप के लिए एक प्राइड की बात थी कि वाओ, हमारे ग्रुप में भी एक बेब्लेड आएगा। They were unusually animated in the class that day, to the surprise of Mani sir, their English teacher, who had to tell them to be quiet and pay attention to the lesson. उस दिन सब लोग जो थे बेब्लेड खरीदने जाने वाले थे, तो बेब्लेड खरीदने के लिए सारे लोग बड़े एक्साइटेड थे। तो दे वर अनयूजुअली एनिमेटेड, मतलब एनिमेटेड का मतलब है यहाँ एनर्जेटिक, वो अनयूजुअली बड़े एनर्जेटिक थे। एंड उसके बाद जो मतलब, और मनी सर ने कभी उन्हें ऐसे देखा नहीं था क्योंकि उनके लिए वो सब लोग बड़े शांत बच्चे थे। तो लेकिन आज वो लोग इतने एक्साइटेड थे कि मनी टीचर जो कि मनी सर जो उनके इंग्लिश टीचर थे, आज उनको उनको बोलना पड़ा कि भैया शांत रहो और पढ़ाई पे ध्यान दो। He felt uncomfortable doing this, लेकिन मनी सर को अच्छा नहीं लगा था ये करते हुए, because they instantly fell silent for the rest of the lesson. क्योंकि अभी तक जो वो लोग उनके अंदर जो एक चहल पहल थी, एक्साइटमेंट था, अचानक से वो लोग एकदम शांत हो गए और पूरे लेसन के दौरान they did not speak a word, वो लोग एकदम चुप हो गए। Children are naughty, talkative, boisterous. These children were none of those. बच्चे यूजुअली कैसे होते हैं, बहुत बातूनी होते हैं। टॉकेटिव मतलब बातूनी, बॉइस्ट्रस का मतलब होता है नॉइजी, एनर्जेटिक, एंड नॉटी का मतलब एकदम ज़्यादा शैतान। लेकिन ये जो बच्चे थे जो पांडुपुर के दूसरे तरफ से आते थे, ये लोग वैसे बिल्कुल नहीं थे। After school, Gopala and his gang made their way to Jolly Toys in downtown Pandupur. School के बाद गोपाला और उसके फ्रेंड्स सब लोग कहाँ पे गए? Jolly Toys is the name of the shop, और वो कहाँ पे है? डाउनटाउन पांडुपुर में। तो वो लोग वहाँ पे उस शॉप में गए। They chattered away in the local language, a gleam in their usually downcast eyes. आज वो लोग एक दूसरे से बातें करते हुए जा रहे थे, उनकी आंखों में चमक थी, और ग्लीम का मतलब क्या होता है, शाइन थी, तो उनकी आंखों में एक चमक थी, वो अपनी लोकल लैंग्वेज में बात कर रहे थे। और यूजुअली जो होती है उनकी आंखों में बहुत ही डिस्करेजमेंट था, होपलेसनेस थी, लेकिन आज उन्हीं आंखों में एक बहुत चमक थी। The proprietor Mister Kirtan kept all kinds of toys. अब वहाँ के जो प्रोपराइटर थे, प्रोपराइटर मतलब जो ओनर होता है किसी भी बिजनेस का, तो उस शॉप के जो ओनर थे उनके पास हर तरीके के टॉयज होते थे।
His biggest customers were the engineers' children from Stony Hill High School with their incessant demands for PlayStations and Game Boys. और उसके जो हैं सबसे बड़े कस्टमर कौन होते थे जॉली टॉयज़ के? ये जो इंजीनियर्स के बच्चे होते थे जो कि स्टोनी हिल हाई स्कूल में पढ़ते थे। It was like a big school out there, वहाँ पे पढ़ते थे और उनकी इंसेसेंट मतलब कंटिन्यूस डिमांड होती थी। कभी किसी को प्ले स्टेशन चाहिए होता था, कभी किसी को गेम बॉक्स चाहिए होता था। Three boys from Stony Hill were already in the shop. और स्टोनी हिल स्कूल से तीन बच्चे ऑलरेडी वहाँ पे थे। Now these kids they belong to rich classes, मतलब वो बड़ी सोसाइटी से बिलोंग करते थे, तो उनका पहनना, उनका खाना पीना, उनका दिखना, उनके कपड़े सब एकदम हाई क्लास थे। तो ऐसे तीन बच्चे ऑलरेडी उस शॉप में थे। Briskly examining and rejecting toys. Briskly का मतलब क्या होता है? एक्टिवली, फटाफट वो लोग टॉयज देख रहे थे और यहाँ यार ये नहीं चाहिए, अरे ये तो अच्छा नहीं है। Gopala's gangs arrived and spotted a Beyblade lying on the top of the pile of rejects. Gopala उसके फ्रेंड्स ने जैसे ही शॉप में एंटर किया तो वहाँ पे जो रिजेक्टेड पाइल था, एक बड़ा सा रिजेक्टेड पाइल, मतलब जहाँ पे वो लोग अपने अरे ये नहीं चाहिए, ये वाला नहीं चाहिए, वो सारे जो खिलौने रखते जा रहे थे, वहाँ उसे सबसे ऊपर एक बेब्लेड दिखा और ये कहाँ था? टॉप पाइल के टॉप पे रखा हुआ था। Ananta hurried forward and picked it up. Ananta तुरंत गया और उसने उसे उठा लिया। It was beautiful red, shiny red with swirls of blue and yellow. वो एक बहुत ही ब्यूटीफुल बेब्लेड था, उसमें एकदम शाइनी रेड कलर जो था, उसका रेड कलर का वो बेब्लेड था जो बहुत शाइन कर रहा था, प्लस उसमें जो है येलो और ब्लू कलर के स्वर्ल्स बने हुए थे, सर्कल्स बने हुए थे। I am buying that, said a voice. जैसे उसने देखा वो सब बड़े खुश हुए, तभी एक आवाज़ आई, वो मैं खरीद रहा हूँ। Ananta and his gang glanced around. Ananta उसके जो पूरा जो गैंग था ग्रुप ने, उसने देखा किसने ये बोला। Sunil, the boy who spoke, said impatiently to his friend. Sunil, उसका जो मतलब जिस लड़के ने वो बेब्लेड उठा लिया था, उसने मतलब जिस लड़के ने बोला था कि ये बेब्लेड मैं खरीद रहा हूँ, उसने अब एकदम इरिटेट होते हुए इम्पेशेंटली अपने दोस्त से कहा, I don't know the local language, how do I explain it this to it to these chaps. आह, मुझे तो लोकल लैंग्वेज भी नहीं आती, कैसे बताऊं इनको कि ये मेरा बेब्लेड है। We can follow, we are knowing English, Gopala said with quite dignity. Gopala ने, अब उसने इंग्लिश में कहा था तो गोपाला ने क्या कहा, हमें समझ में आता है, हमें इंग्लिश आती है, और उसने काफ़ी डिग्निटी के साथ कहा, मतलब रिस्पेक्ट के साथ कहा। Good for you, replied Sunil indifferently, extending his hand for the Beyblade. उसने बोला हाँ चलो अच्छा है, गुड फॉर यू, मतलब तुम्हारे लिए ठीक है, अच्छी बात है, तुम्हें इंग्लिश आती है। उसने अपना हाथ दिखा दिया कि भैया मुझे बेब्लेड दो।
Nobody noticed Mani sir enter the store. अब किसी ने नहीं देखा था कि मनी सर तब तक स्टोर के अंदर आ गए थे। He had come to buy his nephew a present. वो अपने नेफ्यू के लिए एक प्रेजेंट लेने आए थे। Unaware that his teacher was watching him from across the store, Gopala said, You threw it aside. अब उसको गोपाला को बिल्कुल नहीं पता था कि मनी सर आ चुके हैं शॉप में, उसे उसने ध्यान ही नहीं दिया था। तो उसने क्या कहा सुनील से कि ये बेब्लेड तुम्हारा कैसे हुआ, तुमने तो इसे साइड में रख दिया था। Sunil smirked. No, I put it aside to buy it. Sunil ने स्मर्क किया। स्मर्क करने का मतलब क्या होता है? हाँ, ऐसे करके जो स्माइल करते हो आप, सुपीरियर वे में स्माइल करते हो। तो उसने बोला मैंने उसे साइड में रखा था खरीदने के लिए, मैंने उसे ऐसे मतलब रिजेक्ट नहीं किया था। So you were thinking to buy all those toys in the pile? Asked Gopala calmly. तो गोपाला ने बहुत कामली पूछा, अच्छा तो ये जितने सारे टॉयज हैं जो तुमने साथ में रखे तुम सब खरीदने वाले हो? Sunil turned away dismissively and said, Mr. Kirtan, I'll take this Beyblade and those computer games. Sunil ने उससे बात को डिसमिस कर दिया, मतलब उसने जैसे ही कहा अच्छा तुम ये सब खरीदने वाले थे, तो उसने उसको जवाब देना भी ज़रूरी नहीं समझा। वो शॉप के ओनर की तरफ टर्न हुआ, उसने बोला मिस्टर कीर्तन मुझे ये बेब्लेड और ये सारे कंप्यूटर गेम्स चाहिए। Mister Kirtan smiled uncomfortably. Mister Kirtan जो थे उन्होंने बड़ी अनकंफर्टेबली स्माइल किया। I only have one Beyblade at the moment, shall I put it in an order for another one, same colours if you like. So mister Kirtan ने उससे कहा कि मेरे पास इस वक्त एक ही बेब्लेड है, तो मैं ये कर सकता हूँ कि मैं तुम्हारे लिए एक ऑर्डर प्लेस कर देता हूँ, इफ़ यू वांट मैं सेम कलर्स ऑर्डर कर दूंगा जो बहुत जल्दी आ जाएगा। No, I will take that one. उसने बोला नहीं, मुझे तो वही वाला चाहिए। Ananta's had hand tightened over the toy. Ananta ने उस टॉय को जोर से पकड़ लिया। Mister Kirtan looked at Ananta. I'll put in an order for you boys then. तो उसने बोला चलो एक काम करता हूँ, मैं तुम लोगों के लिए एक नया वाला बेब्लेड ऑर्डर कर दूंगा। We are buying this one. How much uncle? Asked Gopala. Gopala ने पूछा नहीं हम तो यही वाला खरीद रहे हैं, आप बताइए कितने पैसे हुए। Sunil turned red. If you sell that Beyblade to those villagers, I'll make sure my friends and I never buy stuff from you. अब सुनील जो था उसको बहुत गुस्सा आ गया और उसने धमकी दी प्रोपराइटर को कि अगर आपने इस विलेजर, इन विलेजर्स को ये बेब्लेड बेचा, अगर ये जो मेरे को पसंद आ रहा है अगर आपने इन विलेजर्स को दे दिया तो मैं और मेरे फ्रेंड्स कभी आपकी शॉप से कोई सामान नहीं खरीदेंगे। A fist shot out and hit him in the face. तो तभी जैसे उसने ये कहा तो अचानक से उसको एक जोर से उसके फेस पे एक पंच पड़ा। Sunil reeled backwards. Sunil reeled backwards मतलब वो अनस्टडी तरीके से, जैसे किसी ने अगर आपको मारा तो आप डिसबैलेंस हो जाते हो, वो एकदम से पीछे हुआ। His friends bristled. His friends, his friends bristled मतलब उसके फ्रेंड्स जो थे वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए।
Only the intervention of Mani sir prevented a full fledged fight. सिर्फ मनी सन, मनी सर तभी जो है उन्होंने देखा कि अरे यहाँ तो एक घमासान युद्ध होने वाला है, तो तुरंत वो वहाँ पे आके उन्होंने मतलब, अ, जाके उस चीज़ को रोका। उनका जो इंटरवेंशन मतलब बीच में आना। The next day Mani sir discovered that Gopala had been suspended from school for a week. Next day जब मनी सर स्कूल गए तब उन्हें पता चला कि गोपाला को एक वीक के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। But was it such a big deal? He asked. Boys fight all the time. तो मनी सर ने बोला लेकिन क्या गोपाला को एक हफ्ते के लिए सस्पेंड करना सही था? लड़के तो लड़ते ही रहते हैं। The Hindi teacher shrugged in reply. तो ये स्टाफ रूम में डिस्कशन हो रहा था, तो हिंदी टीचर ने बोला क्या कर सकते हैं, क्या बोल सकते हैं। The violence was wrong, but Gopala had certainly been provoked. जो वायलेंस था, जो गोपाला को नहीं मारना चाहिए था, लेकिन गोपाला को प्रोवोक किया गया था, मतलब उसे उत्तेजित किया गया था। Mani had a feeling that there was something more to Gopala's sudden outburst. लेकिन मनी सर को एक फीलिंग आ रही थी कि नहीं, ये जो गोपाला को जो अचानक से इतनी जोर से गुस्सा आया है, सिर्फ इसका इतना सा रीजन नहीं हो सकता, इसका कोई और भी रीजन जरूर है। After lunch, Mani excused himself to the principal and rode out on his scooter, heading west towards the dam project. जब लंच हो गया तो मनी सर ने प्रिंसिपल से बोला मुझे थोड़ी देर के लिए बाहर जाना है। उन्होंने अपनी स्कूटर उठाई और जहां डैम का प्रोजेक्ट चल रहा था वहां पे चले गए। Gradually the setting, setting became rural. जैसे जैसे वो जाते जा रहे थे तो एकदम गांव जैसा एरिया होता जा रहा था। At a fork in the road, he consulted the directions to Gopala's house that he had persuaded a nervous Ananta give him. At a fork मतलब जहाँ से रास्ता स्प्लिट हो रहा था, मतलब लेफ्ट और राइट जहाँ पे रास्ता था, तब उन्होंने रोक के वहाँ पे जो है कुछ लोगों से पूछा कि गोपाला का हाउस कहाँ है, और गोपाला के हाउस के डायरेक्शंस उनको किससे मिले थे, अनंता से मिले थे। उन्होंने काफ़ी रिक्वेस्ट की थी तो अनंता ने घबराते हुए उन्हें गोपाला का एड्रेस दिया था। Mani chose to left fork and finally reached a settlement which ironically looked distinctly unsettled. So Mani chose to left fork मतलब वो आगे की तरफ गए, गोपाला का घर का डायरेक्शन जब लोगों ने उन्हें बताया तो वो आगे की तरफ गए और उसके बाद फाइनली एक जगह पे पहुंचे जो कि बहुत ही अनडिस्टिंक्ट, इनडिस्टिंक्टली मतलब अजीब सा ऐसा लग रहा था, ये बिल्कुल भी जमा हुआ नहीं है, अनसेटल्ड लग रहा था। The houses and stores were makeshift, made from tin and asbestos instead of brick and mortar. वहाँ जितने भी घर थे, मतलब वो अनसेटल्ड क्यों लग रहा था, क्योंकि वहाँ जितने भी घर थे, जितनी भी दुकानें थी, they were makeshift. Makeshift का मतलब क्या होता है, ऐसा लग रहा था सबके सब टेम्पोररी हैं, मतलब परमानेंट नहीं थे। ये जो थे ये टिन के बने हुए थे और ये जो है ईंट के और सीमेंट के नहीं बने थे। अब टिन के मकान तो कैसे होते हैं कि ये छपरा उठाया कहीं और लगा दिया, तो ये टेम्पररी लग रहे थे। नमस्कार अम्मा, are you Gopala's mother? Sorry, he found Gopala's house and knocked. उन्हों-, उनको फाइनली गोपाला का घर मिला, वहां जाके उन्होंने खटखटाया।
A woman appeared, a woman appeared at the door. एक औरत जो थी वो दरवाजे पे आई। नमस्कार माँ, are you Gopala's mother? Asked Mani in local language, folding his palms in greeting. तो उन्होंने अपने हाथ जोड़े, सामने जो वुमन आई थी उनसे पूछा नमस्ते, क्या आप गोपाल की मदर हैं? उन्होंने लोकल लैंग्वेज में पूछा। She nodded looking wary. तो उन्होंने जो था बहुत ही एकदम घबराते हुए ऐसे उन्होंने, उनको लगा कि शायद गोपाला ने फिर कुछ कर दिया है या उसके खिलाफ कोई और कंप्लेन आई है, तो उन्होंने बहुत कॉशियस होते हुए, वरीड होते हुए हाँ कहा कि हाँ मैं ही गोपाला की माँ हूँ। I am Gopala's English teacher, मैं गोपाला का इंग्लिश टीचर हूँ। The mother looked fearful. अब तो उन्हें लगा ज़रूर कुछ हुआ है, तो वो बहुत घबराई हुई सी नजर आई। Is there any more trouble? तो उन्होंने पूछा क्या और कोई प्रॉब्लम है, कुछ और ट्रबल है? तो मनी सर ने कहा no, nothing like that, may I come in, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? उन्होंने बोला नहीं नहीं, कोई ट्रबल की बात नहीं है, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? She stepped aside to let Mani enter. तो वो साइड हुई ताकि मनी जो है वो अंदर आ जाएं। He sat down on the straw mat she spread for him, looked up and smiled. उन्होंने तो उसके तुरंत जो है एक चटाई बिछा दी उन्होंने और मनी सर आके उसके ऊपर बैठ गए। उसके बाद उन्होंने क्या कहा, I came to tell you that Gopala has never given me or any of his teachers any trouble. तो उन्होंने बोला कि मैं आपको ये बताने आया हूँ कि गोपाला ने ना कभी मुझे ना कभी भी किसी और टीचर को किसी भी तरीके का ट्रबल दिया है। The mother's jaw dropped open in surprise. तो वो एकदम से मुंह खुला का खुला रह गया कि आप क्या कह रहे हो, अभी तो उसको एक हफ्ते का सस्पेंशन मिला है, आप कह रहे हो कि उसने कभी किसी टीचर को परेशान नहीं किया है। Then why, तो उन्होंने पूछा कि लेकिन फिर क्यों? The question hung in the air, the mother's sadness and confusion apparent in it. तो जैसे उन्होंने बोला फिर क्यों, तो उसमें उनके क्वेश्चन में उनकी सैडनेस, उनका कंफ्यूजन, उनका जो था वो बहुत ही ज़्यादा क्लियर था, अपेरेंट था, मतलब बहुत ज़्यादा ऑब्वियस था। If the school hadn't suspended him, the other boys' parents would have gone to the police and made things worse for Gopala. तब उन्होंने क्या बोला मनी सर ने, जब उनकी माँ ने पूछा ना फिर क्यों, तब मनी सर ने कहा कि अगर स्कूल गोपाला को एक हफ्ते के लिए सस्पेंड नहीं करता तो जो बाकी जो बच्चे थे जो कि रिच क्लास से बिलोंग करते हैं उनके पेरेंट्स जो थे पुलिस कंप्लेन कर देते और गोपाला के लिए एक बड़ा ट्रबल क्रिएट हो जाता। But I was there when the fight took place. The other boys was in the, the other boy was in the wrong, not Gopala. फिर उन्होंने अश्योर किया गोपाला की मदर को, जब फाइट हुई थी मैं वहीं पे था, दूसरे बच्चों की गलती थी, गोपाला की कोई गलती नहीं थी। The mother suddenly broke down. She wiped her eyes, blew her nose on the end of her crumpled sari pallu and looked up. अचानक से उसकी जो माँ थी गोपाला की वो रो पड़ी, मतलब she broke down, मतलब वो बहुत ज़्यादा रोने लग गई। उन्होंने अपने पा-, जो साड़ी का जो पल्लू होता है उसका कोना लिया, उससे अपने आंसू पोंछे, अपनी नोज ब्लो करी और उसके बाद उन्होंने क्या कहा, there is no right or wrong sir, Only people with money and those without. My Gopala is finish. उन्होंने बोला सर कुछ सही और गलत नहीं होता, सिर्फ अमीर होते हैं या गरीब होते हैं, सही और गलत कुछ नहीं होता। मेरा गोपाला तो फिनिश हो गया, मेरे गोपाला मतलब जो है वो तो टूट चुका है। Mani was startled. I mean because he was already so sad, all our children are, and now they will become even sadder, smile even less. Mani जो थे वो एकदम चौंक गए कि आप ऐसे क्यों कह रहे हो कि वो फिनिश हो गया था। उन्होंने कहा I mean because he was already so sad, वो ऑलरेडी इतना दुखी था। हमारे सारे बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा दुखी हैं, वो लोग हमेशा ही दुखी रहते थे, अब वो और कम स्माइल करेंगे। जो पहले थोड़ा बहुत स्माइल कर लेते थे अब वो और कम स्माइल करेंगे। Mani watched her closely for a moment. Ma, I have shifted to Pandupur only this year. I'm not sure what is going on here, but Gopala and his friends seem different from the other children at school. अब मनी ने उनको काफ़ी गौर से देखा और क्या कहा, माँ मैं ना पांडुपुर में अभी अभी आया हूँ, मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है कि यहाँ पे क्या चल रहा है, लेकिन मैंने गोपाला उसके फ्रेंड्स को देखा है, वो बाकी बच्चों की तरह बिल्कुल नहीं है। Can you tell me why? क्या आप मुझे बता सकती हैं ऐसा क्यों? They have become like this ever since we were made to leave our homes and come here. तो उसकी माँ ने कहा वो ऐसे हो गए हैं, ऐसे बुझे बुझे से रहते हैं, एवर सिंस हमें हमारा घर जो था उसको छुड़वाया, हमें खाली करना पड़ा और हमें यहाँ आके रहना पड़ा। The dam sent the river into our homes and spoiled everything. जो डैम बना उसके कारण जो रिवर थी वो हमारे घरों के अंदर आ गई, पूरा जो पानी से हमारा घर जो थे वो बर्बाद हो गए। The children feel lost now, they are angry. बच्चे अब जो है उन्हें समझ ही नहीं आता वो क्या करें, वो लॉस्ट फील करते हैं, वो बहुत ज़्यादा एंगर फील करते हैं। Our home on the river bank was beautiful sir. अब वो कह रही हैं कि जो हमारा घर नदी के किनारे जो हमारा घर था वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत था। We had fruit orchards and sugarcane fields. So now she's saying that you know they had a lot of fruits growing in those orchards. उसके अलावा उनकी गन्नों की खेती भी थी। Our houses kept us warm in winter and cool in summer. जो हमारे घर थे उन्होंने ठंड के मौसम में वो हमें गर्म, गर्मी देते थे, क्योंकि वो जो थे प्रॉपर ब्रिक और मोर्टार के बने हुए थे, तो ठंड के मौसम में वो हमें वार्म रखते थे और बहुत ज़्यादा गर्मी के मौसम में वो हमें कूल रखते थे। Now the roof burns in the hot season and in the cold it's like sleeping under the freezing sky. लेकिन अब जो है छत, जब धूप में जो टिन की जो छत है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है और ठंड में ऐसा लगता है कि आप किसी घर में हो ही नहीं, ऐसा लगता है कि आप बस आसमान के नीचे ही सो रहे हो। Mani listened in silence. Then he stood up having come to a decision. Mani sir जो थे वो चुपचाप सुन रहे थे, फिर वो अचानक से खड़े हुए, ऐसा लगा जैसे उन्होंने कुछ डिसीजन ले लिया है और वो खड़े हुए। Where is Gopala माँ? उन्होंने पूछा कि माँ गोपाला कहाँ है? The woman was alarmed.
He won't talk to anyone. Since his father beat him yesterday, he hasn't said a word. तो वो जो औरत थी, वो जो गोपाला की माँ थी, वो एकदम से अलार्म हो गई, मतलब वो चौंक गई। उन्होंने क्या बोला, नहीं नहीं वो किसी से बात नहीं करेगा, कल से जब से उसके पिता ने उसे मारा है, now because of the suspension his father had beaten him. तो बोले जब से उन्होंने मारा है उसके बाद से उसने एक शब्द भी नहीं कहा है, वो किसी से बात नहीं कर रहा है। Mani closed his eyes in despair. The last thing the boy needed was a beating. Mani ने अपनी आंखें एकदम सैडनेस की तरह, एकदम ऐसा लगा कि यार ये क्या हो गया, वो बच्चे के साथ ऑलरेडी इतना गलत हो चुका है, इतना इनजस्टिस उसने फेस किया है और अब उसको पिटाई भी पड़ गई। Still he said firmly, I want to speak to him, please tell me where he is. उन्होंने बोला फिर भी आप मुझे बताइए कि वो कहाँ है, मैं उससे बात करना चाहता हूँ। Probably down by the river where our homes once were. शायद वो वहीं होगा जहाँ हमारे घर हुआ करते थे, down the river. That's where he goes all the time, but she trailed off anxiously. वहीं वो हमेशा जाता है, जब भी उसको अच्छा नहीं लगता, जब भी वह उदास हो जाता है, he goes back to the place जहाँ पे हमारे घर थे। लेकिन and then she like she just went silent. Don't worry said Mani, I won't hurt the boy. उसने कहा कि नहीं नहीं आप बिल्कुल परेशान मत होइए, मैं उसको किसी भी तरीके की तकलीफ नहीं पहुंचाऊंगा। There it was, that watery place where the river had swollen and swallowed up the land. अब वो जब मनी सर जब गए तो फाइनली वहाँ का नज़ारा अब एक्सप्लेन किया गया है कि that watery place where the river had swollen and swallowed up the land. उन्होंने वो जगह देखी जहाँ पे रिवर ने पूरा लैंड को स्वैलो कर लिया है, मतलब एक तरीके से उसको पूरा छुपा दिया है। It was a beautiful sight really, बहुत खूबसूरत था वो। A great unmoving blanket of water from which the thick stump of a dead tree pointed up to the sky like, this is sky, sky like an accusing finger. So it was a beautiful sight really, मतलब वो जो नज़ारा था वो बहुत खूबसूरत था। जो वाटर था वो एब्सोल्युटली स्टिल था, इट वाज अनमूविंग ब्लैंकेट, ऐसा लग रहा था किसी ने जो है एक ब्लू कलर का ब्लैंकेट ओढ़ा दिया हो। From which the thick stump of a dead tree pointed, उसमें से जैसे ये पानी है तो इसके बीच में से एक जो है कटे हुए ट्री का जो डेड स्टम्प, मतलब जो उसका जो आ, तना होता है, जो मेन तना होता है, वहां से सिर्फ थोड़ा सा स्टम्प दिख रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने अक्यूज करते हुए एक फिंगर उसमें से निकाल रखी है। On top of it sat a bird of prey waiting, और उसके ऊपर जो था एक बर्ड ऑफ प्रे, मतलब कोई ईगल होगी, कोई चील होगी, वो बैठी हुई थी। And on the on this side of the bank sat a bowed figure, और जो दूसरा किनारा था वहाँ पे एक कोई बैठा हुआ था। बोर्ड फिगर का मतलब होता है जो झुका हुआ बैठा था। Looking silently out at the waters, और वो चुपचाप पानी को देख रहा था। कौन था वो? गोपाला।
Mani sir slowly approached. What tree was that? Mani sir चुपचाप उसके पास गए। उन्होंने ये नहीं कहा अरे गोपाला क्या हो गया, अरे कोई बात नहीं, अरे बेटा तुम ये मत सोचो। उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं करी, उन्होंने कॉन्वर्सेशन स्टार्ट करी। वो ट्री कौन सा था? He asked conversationally. Gopala spun around and stared up at his teacher, whose eyes were far away. Gopala तुरंत उसने पीछे देखा कि कौन है जो मुझसे ये कह रहा है। तभी उसने देखा पीछे मनी सर थे और वो उसकी तरफ नहीं देख रहे थे, वो ट्री की तरफ देख रहे थे। टैमरिंड, उसने कहा इमली का पेड़ था। Mani sat down beside him. Mani जो था वो उनके बगल में आके बैठ गया। Did you know it? I knew a tree once, a guava tree. When I was small, I thought it was very tall before they cut it down last year. तो उन्होंने बोला कि क्या आप जानते हो ये कौन सा ट्री था? तो उसने बोला कि मुझे एक ट्री पता था और वो था एक जाम का झाड़, एक गुआवा का झाड़, अमरूद का झाड़। जब मैं छोटा था तब वो बहुत बड़ा था, लेकिन उसके बाद पिछले साल उन्होंने उस पेड़ को काट दिया। I went to visit it one last time. मैं उसको एक बार लास्ट बार देखने गया था। Mani chuckled, it was still very tall. Mani ने कहा वो अभी भी बहुत ऊंचा था, लेकिन अब उसे काट दिया गया। Gopala watched him curiously. Gopala ने एकदम क्यूरियोसिटी के साथ उन्हें देखा। You didn't mind that they cut down your tree? आपको बुरा नहीं लगा उन्होंने आपका ट्री काट दिया? I did. Couldn't you stop them? तो उसने बोला हाँ मुझे बुरा लगा। मनी सर ने कहा। तो गोपाला ने पूछा क्या आप उन्हें रोक नहीं सकते थे? नो। मनी सर ने कहा नहीं, मैं नहीं रोक सकता था। Gopala turned away. Neither could I, he said almost to himself. Gopala ने ऐसा लगा उसने अपने आप से कहा मैं भी नहीं रोक पाया। But there is something you can do, said Mani cheerfully. लेकिन मनी सर ने कहा लेकिन ऐसा कुछ है जो तुम कर सकते हो। गोपाला फ्राउन। गोपाला ने ऐसे किया, इसको बोलते हैं फ्राउन करना, भवें ऐसे जो अपन सिकुड़ लेते हैं ना उसे कहते हैं फ्राउन करना। कि आप क्या कह रहे हो, मैं क्या कर सकता हूँ। What could he possibly do now that this tree was dead? उसने सोचा अब वो क्या कर सकता है, अब तो ट्री डेड है। Mani didn't offer any ideas but continued to look at Gopala with bright expectant eyes. Mani sir ने कुछ नहीं कहा, लेकिन वो गोपाल को देखते रहे एकदम ब्राइट एक्सपेक्टेंट आईज की तरह, मतलब कि नजर से कि यस तुम समझ सकते हो कि मैं क्या चाह रहा हूँ। And suddenly it came to him, और तभी जो है गोपाला को रियलाइज हुआ। Gopala stood up and stripped down to his shorts. Gopala खड़ा हुआ, उसने अपनी पैंट्स हटाई, उसने शॉर्ट्स पहने हुए थे। He picked up a sharp stone. उसने एक शार्प स्टोन उठाया। For the first time since Mani had set eyes on the boy, There was animation in him. अभी इतने टाइम से जब मनी ने उस बच्चे को देखा था, फाइनली आज उसके अंदर वो एनर्जी दिखाई दे रही थी। Gopala dived into the waters, making a splash, soaking his teacher who followed him to the water's edge. तो गोपाला जो था उसने पानी में छलांग लगाई। जब उसने छलांग लगाई तो पानी उछला, उससे पूरे उसके जो टीचर थे ऑलमोस्ट गीले हो गए और वो जो थे गोपाला, मतलब जो मनी सर थे, वो उसे फॉलो कर रहे थे, मतलब एज से जब वो जा रहा था तो उसको कोने से फॉलो कर रहे थे। With sure, so strong strokes, Gopala cut his way through the river until he reached the tree stump. तो गोपाला बहुत अच्छे तरीके से स्विम करते हुए फाइनली कहाँ तक पहुंचा? जो ट्री का स्टंप था वहां तक गया। Winding his left arm around it, he carved something into the trunk. उसके बाद उसने एक आर्म हाथ से आर्म को पकड़ लिया, मतलब एक आर्म से सॉरी ट्रंक को पकड़ लिया, जो पेड़ का तना था उसने उसको पकड़ लिया और दूसरे हाथ से वो जो नुकीला पत्थर था उसने उस पर कुछ लिखा। Gopala climbed this tree. Gopala इस पेड़ पे चढ़ा था। This is what he wrote. As Gopala turned to swim back from across the distance, Mani sir saw him smile. और जब गोपाला वहां से वापस आ रहा था तो एक डिस्टेंस से उसने ये चीज़ रियलाइज करी कि मतलब मनी सर ने रियलाइज करी कि गोपाला अब जब वापस आ रहा था उसके फेस पे एक स्माइल थी। उसने अपनी पहचान छोड़ दी थी उस ट्री पे, जो ट्री उसका था उसने उस पर एक पहचान छोड़ दी थी कि इस ट्री पे गोपाला चढ़ा था। And now he felt good about it. That's it. Now what did you understand from this chapter? The chapter says that yes, there are times जब आपकी लाइफ बहुत अनसर्टेन होती है, सबकी लाइफ अनसर्टेन होती है और उसमें अचानक से बड़े-बड़े चेंजेस आ जाते हैं। So what is it that you have to do? Can you just lose all your hope and just let it be? नहीं, हम ये नहीं कर सकते। हमें कोशिश करती रहनी पड़ती है अपने आप को हर पल मोटिवेट करने की। अगर आपके साथ कुछ बहुत नेगेटिव हुआ है तो वो हो चुका है, अब आप उसको सही नहीं कर सकते, लेकिन अपना आज आप ख़राब मत करो। अपने आज को खूबसूरत बनाने के लिए आज को जीना पड़ता है। And that is what has been told in this story, that it's okay. आप हर चीज़ को नहीं है आपका कंट्रोल, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी मर्ज़ी से नहीं होती और हो भी नहीं सकती, लेकिन आज और इस पल पे तो आपका जोर है ना। Then you have to smile and you have to be persistent and motivated all the time because you have a higher goal and you have to reach that goal. So that is it for today. In this video, we understood the explanation of the chapter. I hope you understood it well. If you have any doubts, then you, you can write it in the comment section.
Also, do not forget to visit our website magnetbrains.com because here you can find everything for free. Yes, all you have to do is you have to go to the class, first select the class, like you have selected class 8, then you will select the subject. Once you have selected the subject, a list will appear, chapter wise videos. You can select what you want to study and the video will start. Very easy, no much much, nothing like कि अरे यार मेरे को ये वीडियो नहीं मिल रहा है, क्योंकि एवरीथिंग इज अवेलेबल, एकदम आपके लिए परोसा गया है। All you have to do is just go and eat a bite of it. That's it. Thank you so much. I'll see you soon in my next video where we are going to start with the summary and question answers of this chapter. Take care of yourself and yes, do not forget to like, subscribe and share. Take care. Bye-bye.